Hello everyone, in this video we will discuss Gond paintings and this is a part of chapter number 7 जो कि unit और ब्लॉक है आपका टू एम जी सिक्सटीन का। सो Gond paintings क्या थी उनके बारे में देखेंगे। गोड्स गोंड्स आपको पता होगा गोंड क्या है, हमारी एक आदिवासी कम्युनिटी है इंडिया की, जिसके बारे में आप सब फैमिलियर होंगे। और Gonds are the largest Adivasi community in India, ठीक है। And they lived in the deep forest of Vindhya, Satpura and Mandala. कहाँ कहाँ रहते हैं ये? Vindhya, Satpura and Mandala. Their rich culture legacy find expression in the narrative, dance forms, music and art. इनका क्या बहुत अच्छा है, इनका डांस फॉर्म बहुत अच्छा है, इनका एक रिच कल्चर है। The designation of tribal during the colonial period and after the independence. ये कॉलोनियल पीरियड से इंडिपेंडेंस पीरियड तक भी सर्वाइव कर रहे हैं। They were classical as scheduled tribes, और ये क्लासीफाइड हैं किसमें? शेड्यूल्ड ट्राइब्स में, शेड्यूल्ड ट्राइब में क्लासीफाइड हैं ये। सो फ्रेंड्स, थोड़ी सी मेरी आवाज़ ख़राब है because of cold, सो इतना आप इग्नोर कर सकते हैं। मुझे लगता है कंटेंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट और अभी कंटेंट डिलीवरी भी इंपॉर्टेंट है। गला ख़राब होने के बाद भी मैं इसको आप लोगों के लिए ही एलाबोरेट कर रही हूँ, तो आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं in tribal art of middle India. Tribal art of middle India को डिस्कस करेंगे, जो कि क्या है, वेरियर इवान रोड, वो लिखते हैं, क्या लिखते हैं इन 1987 में। Swaminathan wrote about the tribal paintings, और स्वामीनाथन में ने भी, जी एस स्वामीनाथन जी ने भी ट्राइबल पेंटिंग्स के बारे में लिखा है, ठीक है। किस किस ने लिखा है? वेरियर एल्विन ने लिखा है और स्वामीनाथन जी ने भी लिखा है। Elwin collected thousands of tale from different communities. Elwin जो थे उन्होंने डिफरेंट कम्युनिटीज़ से टेल्स को कलेक्ट किया और उसके बाद उसको प्रेजेंट किया। And in 1984, G S Swaminathan passionately research Adivasi artist in Madhya Pradesh. Gond paintings has a root of Nohadora, Nohadora और भिचित भित्ति चित्रा का आप कह सकते हैं कि क्या है, एक रूट है। नोहाडोरा क्या होता है? Nohadora is a painting on the outer wall of the Gond house. Nohadora होता है कि जो गोंड, गोंडों के जो घर बने हुए हैं, जो गोंड आदिवासी के घर बने हुए हैं, घरों के बाहर का जो पेंटिंग है उसे बोलते हैं नोहाडोरा, ठीक है। And it's during the चेदता फेस्टिवल, और ये कब बनाया जाता है? चेदता उनका एक फेस्टिवल है, तब इसको बनाया जाता है। They dip the three fingers into cow dung, वो काउ डंग में अपने तीन फिंगर्स को डिप करते हैं and put dots on the walls, and they makes dots on the walls, dots लगाते हैं वॉल्स पे in the shape of a tiger's front paw, और जैसे कि टाइगर का जो पंजा होता है बिल्कुल उसी तरीके से। And their children collect food grains from each household, sit in the open and cook, eat together in great joy. और इसी फेस्टिवल पे क्या करते हैं, उनके बच्चे आसपास से क्या करते हैं, फूड ग्रेन को कलेक्ट करते हैं और बाहर एक साथ बैठ के खाना खाते हैं एंड they enjoy together. अब ये सब हमें कहाँ से पता चलता है? ये सब हमें पेंटिंग से। Noha Dora around the house so the tiger would not come near. और नोहा डोरा पेंटिंग वो इसीलिए बनाते थे क्योंकि उनको लगता था कि अगर नोहा डोरा पेंटिंग हम बनाएंगे तो जो टाइगर्स हैं वो रात में उनके घरों में नहीं घुसेंगे। कौन सोचते थे? ये जो गोंड कम्युनिटी और जो आदिवासी कम्युनिटी के लोग थे, ये इनका बिलीफ था। They believe that Noha Dora protect them from the tiger. Tiger से इनको कौन प्रोटेक्ट करेगा? नोहा डोरा पेंटिंग। दो पेंटिंग की बात की, नोहा डोरा दीवार की बाहरी तरफ घर के बाहर बनाया जाता था ताकि टाइगर से बच सके, ये उनका मानना था। और डिंगा पेंटिंग जो है, D I N G Digna, D I G N A, Digna painting जो है, डिगना पेंटिंग किस लिए होती थी? डिगना पेंटिंग इसलिए होती थी ताकि जो, अ, कब बनाते थे, या तो कोई वेडिंग हो, कोई शादी हो, कोई फेस्टिवल हो, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे हमारे कल्चर में जब दिवाली होती है तो हम लोग क्या बनाते हैं, रंगोली बनाते हैं। तो इसी तरीके से जो गोंड, अ, आदिवासी कम्युनिटी के लोग हैं वो डिगना बनाते हैं। डिगना उनका एक आर्ट का नाम है। तो क्वेश्चन अगर डायरेक्टली भी आ सकता है नेट सेट के पेपर में कि डिगना और, अ, इससे पहले हमने क्या डिस्कस किया था, डिगना और नोहाडोरा, कि डिगना और नोहाडोरा पेंटिंग्स कहाँ से रिलेट करती है, तो गोंड पेंटिंग्स जो है, गोंड जो कम्युनिटी के लोग हैं उनसे रिलेट करती है। अब बात जो एनिमल, प्लांट और a tree is painted on the wall of the Gond house. Bhitti Chitra क्या होता है? इमेज होती है। किसकी इमेज होती है? एनिमल की। मैरिज, दीपावली एंड दशहरा पे ये भित्ति चित्रा की इमेज बनाई जाती है, भित्ति चित्रा पेंटिंग्स बनाई। सबसे पहले तो हमने ये डिस्कस किया कि गोंड कौन होते हैं, कौन सी उनकी नोहा डोरा, डिगना एंड भित्ति चित्रा। भित्ति चित्रा तो नोहा डोरा क्या होता है? जो उनके घर के चारों तरफ बनाया जाता है, वो काउ डंग में अपनी तीन उंगलियां डालते हैं और जैसे कि एक टाइगर का पॉ होता है, उसका पंजा होता है, उसी तरीके का कोई डिज़ाइन बनाया जाता है। ठीक है। डिगना मैरिज सिस्टम और फेस्टिवल जब होता है, कोई ओकेज़न होता है, तब घर के अंदर की दीवारों पे बनाया जाता है। और भित्ति चित्रा क्या होता है? भित्ति चित्रा के अंदर ये भी दीवारों पे बनाया जाता है और इसके अंदर इमेज बनाई जाती है एनिमल की, प्लांट की और ट्री की। गोंडा जो गोंड ट्राइबल कम्युनिटी है, हमारी आदिवासी कम्युनिटी है इंडिया के अंदर, उनका। जैसे कि कॉमनली हमारे लोगों के बीच भी कुछ ऐसे मिथ्स होते हैं या रियलिटी होती है जिनके अकॉर्डिंग हम लोग काम करते हैं, ठीक है, कि ऐसा करेंगे तो ऐसा होगा, वैसा करेंगे तो ऐसा होगा। जैसे कि कोई नया घर बनाता है एग्जाम्पल के लिए हमारी डे टू डे लाइफ में, तो वो क्या करता है, अपने घर के मेन डोर पे क्या करता है, नींबू और मिर्च लगा देता है, क्योंकि उसे लगता है कि नज़र नहीं लगेगी। तो जैसे ये हम लोगों का एक मिथ मिथ कह सकते हैं या फिर मानना कह सकते हैं, एक बिलीफ कह सकते हैं। उसी तरीके से जो नोहा डोरा था वो घर के बाहर की वॉल्स पे बनाया जाता था। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में विद न्यू टॉपिक और न्यू कंटेंट। और फ्रेंड्स, क्वेश्चन आंसर के लिए आपका Success Maker नाम से एक दूसरा चैनल है जिसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए। उस पर आपको हर एक टॉपिक से रिलेटेड, हर एक एम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स मिल जाएंगे। ठीक है, सो अपना ध्यान रखिए, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Take care and good bye.